Hello everyone, welcome to Path IAS Academy. मैं Ankit Singh, हम लोग पढ़ रहे हैं reasoning P Y Q previous year question CGPSC में अब तक जितने भी Reasoning के क्वेश्चन पूछे गए ए टू जेड क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे। तो हम लोग 19 को ईयर वाइज हम देख रहे हैं कि 19 में चाहे जो भी Reasoning आया है क्वेश्चन नंबर वन से लेके पूरा फुल एनालिसिस करेंगे। तो पहला क्वेश्चन देखा जाए, ये हमने सेट सी लिया है 2019 का सेट सी। फर्स्ट क्वेश्चन, किसी पंक्ति में प्रमोद बाएं से सातवां है। आप बाएं और दाएं समझते हैं, लेफ्ट और राइट, कि जो आपका लेफ्ट होता है वही इसका लेफ्ट होता है, जो आपका राइट है वो इसका। यानी अगर हम लेफ्ट और राइट क्रिएट करें तो ये हमारा राइट हैंड है, तो हम इधर राइट लिखेंगे और इधर लेफ्ट लिखेंगे। ओके, लेफ्ट राइट हो गया। किसी पंक्ति में प्रमोद बाएं से सातवां, यानी लेफ्ट से इधर से ये सेवेंथ प्लेस पर प्रमोद है, तथा प्रकाश दाएं से नौवां, ये राइट साइड से नाइन्थ प्लेस पर कौन है? प्रकाश, पी आर ए। चलो प्रकाश और प्रमोद, प्रमोद ये है। दोनों अपनी स्थितियां परस्पर बदल लेते हैं तो प्रमोद बाएं से ग्यारहवां हो जाता है। पंक्ति में कुल कितने लोग हैं? यानी प्रकाश यहां पर आ जाएगा और प्रमोद यहां पर आ जाएगा। तो प्रमोद बाएं से ग्यारहवां, यानी लेफ्ट साइड से ये एलेवेंथ पोजीशन एक्वायर कर लेता है। तो अब क्वेश्चन बोला है कि इस लाइन में टोटल कितने लोग हैं। तो देखो ये लाइन यहां से लेकर यहां तक की है, बोलो हाँ, और ये वाला प्लेस प्रकाश का और प्रमोद का कॉमन है, ठीक है। तो यहां पर देखिए ये नाइन्थ है, तो इसके इधर यहां तक में कितने लोग हैं, तो एट लोग होंगे तब तो ये नाइन्थ बना होगा, यानी एट, और इसके पहले ये इलेवेंथ है तो इसके पहले टेन होंगे, और ये कॉमन पोजीशन है वन का, तो ten plus one eleven plus eight nineteen, total nineteen person इसमें होंगे। दूसरा तरीका क्या है कि जो जहां पे कॉमन पोजीशन आ जाए दोनों को प्लस कर लेंगे, इलेवन प्लस नाइन ट्वेंटी, और चूंकि दोनों का रिपीटेशन हो रहा है, डबल काउंटिंग हो रहा है, इसलिए वन माइनस कर लेते हैं, तो इसलिए भी नाइनटीन हम आंसर कर सकते हैं। तो नाइनटीन आंसर करने के दो तरीके हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू, हिंदू को किसी सांकेतिक भाषा में इतना लिखा जाता है, मैन को ऐसे, तो इंडियन, तो ये तो बड़ा ही आसान क्वेश्चन होता है इंडियन के लिए। तो देखिए इसमें आई के लिए क्या आया है, आई के लिए वन, तो आई के लिए वन लिख लेंगे, एन के लिए टू, तो टू, डी के लिए फाइव, देन फाइव, फिर आई के लिए वन, ए के लिए देखिए ए यहाँ से ए में एन में है थ्री और फिर एन के लिए टू है, यहाँ भी एन के लिए टू है, तो one two five one two three, one two five one two three, sorry ये भी नहीं है, one two five, sorry one two five one three two, सही है, सही है, ऑप्शन बी हमारा हो जाएगा ये one two five one three two. Next, दी गई श्रृंखला में कुछ वर्ण लुप्त हैं, उन वर्णों को सही समूह में चयन करें। In the following series some letters are missing, select the correct set of letters. तो इसमें करेक्ट सेट कौन सा आएगा? तो सब में सिंगल सिंगल डिजिट है, यहाँ पर डबल डिजिट दिया गया है और यहाँ पर डबल डिजिट दिया गया है, यानी क्लू हमारे पास बस इतना ही है, इसी के थ्रू हमें सॉल्व करना है। ये कैसे होगा? तो देखो ए के बाद बी आया है और इसमें ए के पहले सी आया है, इसका मतलब सी ए बी का सीरीज चला होगा। तो ए के बाद बी हमें पुट कर देना है और सी के बाद ए पुट कर देना है और बी के बाद हमको क्या, ए से पहले सी पुट कर देना है, ए से पहले सी, देखो सी ए होना चाहिए, तो ये देखो ये सी ए बी हो गया, ये भी सी ए बी हो गया और ये भी सी ए बी होना चाहिए और ये सी ए बी होना चाहिए, सारे फुलफिल हो गए। तो हमने क्या पुट किया है, B A C C B B, B A C C B B, हमारा ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। Okay, next question number seven, A is taller than B, A is taller than B but not as tall as C, that means A is shorter than C. D is taller than E, D is taller than E, D E से बड़ा होगा but not as tall as B, यानी बी जितना बड़ा नहीं होगा, यानी बी से छोटा होगा। Okay, who among them is tallest, इस सब में सबसे बड़ा कौन है? सी, यानी ऑप्शन ए। क्लियर? यदि किसी वर्ष का कोई एक माह सोमवार को आरंभ होता है तो उस माह का द्वितीय शनिवार से चौदह दिन कौन सा होगा? कैलेंडर कोई भी वर्ष हो, यानी मंडे से स्टार्ट होता है, मंडे को क्या होता है? First day of the month, तो सोमवार को आरंभ होता है उस माह का द्वितीय शनिवार, तो द्वितीय शनिवार कब आएगा? तो मंडे वन है तो सैटरडे क्या हो जाएगा? सिक्स, और फिर नेक्स्ट सैटरडे क्या हो जाएगा? सिक्स प्लस सेवन, क्योंकि ये सात दिन के बाद रिपीट करेगा तो ये थर्टीन हो जाएगा। और फिर द्वितीय शनिवार से चौथे दिन की तिथि क्या होगी? तो थर्टीन प्लस फोर यानी सेवनटीन्थ, ये सत्रह तारीख होगी चौथे दिन। सिंपली सॉल्व कर लेंगे। किसी लड़की, सॉरी, एक लड़की दक्षिण दिशा की ओर बैठी है, एक लड़की दक्षिण दिशा की ओर बैठी है, अ गर्ल्स फेसिंग साउथ, यानी साउथ फेस का मतलब इस साइड में फेस कर रही होगी, एंड टर्न 60 डिग्री। अब यहाँ से वो 60 डिग्री कैसे टर्न लेगी? तो 60 डिग्री का क्या मतलब है कि इधर फेस कर रही है तो मान लो ये घड़ी है और यहाँ पे 6 बज रहा है, और अगर यहाँ पर टर्न करेगी तो 90 हो जाएगा, यहाँ पे भी करेगी तो 90 हो जाएगा। घड़ी की दिशा में 60 डिग्री घूमती है, यानी क्लॉकवाइज। तो क्लॉक तो 6 के बाद 7 आएगा, तो 60 डिग्री टर्न करने का मतलब 6 के बाद 7 आता है, फिर 8 आता है, फिर 9 आता है, तो ये तो 30 30 डिग्री टर्न पे टर्न होता है। तो 60 डिग्री का मतलब यहाँ से यहाँ पर आ गई। ये बात समझ में आ रही है? 60 डिग्री का मतलब हुआ 30 30 30। तदुपरांत घड़ी की सुई विपरीत दिशा में 105 degree and then turn 105 degree in anti clockwise. अब ये एंटी क्लॉकवाइज 105 डिग्री घूमेगी, यानी 90 के बाद 15 डिग्री और 15 डिग्री और ये टर्न करेगी, यानी यहाँ से 30 30 60 और 6 से पहले 5 बजा होगा, फिर 4 फिर 3, यानी 5 बजे तक आएगी तो ये 90 डिग्री हो जाएगी और उसके बाद और 15 डिग्री घूमेगी तो 4.5 पर आ जाएगी। तो यहाँ से यहाँ तक कितना हो जाएगा? 105, 90 प्लस 15 होता है ना 105। तो यहाँ पर आ गई। अब बोला है in which direction now she is facing. तो अब यहाँ से देखो ये कौन सा डायरेक्शन है, ये है ईस्ट और ये है साउथ, तो ये क्या हो जाएगा? साउथ ईस्ट, साउथ ईस्ट, यानी ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा, दक्षिण पूर्व, ये दक्षिण है ये पूर्व है। क्वेश्चन नंबर 10, ए ने बी से कहा, ए ने बी से कहा, हु सेज, ए सेज, कल मैं अपनी दादी, यानी ए की दादी, दादी मीन्स ए के ये फादर होंगे और ए के फादर की ये मदर होंगी, यानी ए की ग्रैंड मदर होंगी। कल मैं अपनी दादी की लड़की, अब इस दादी की कोई एक लड़की होगी कि इकलौते भाई, only brother, that means this, से मिला। तो एक किससे मिला था? तो ये तो अपने फादर से ही मिला था ना, ये तो फादर हो जाएँगे, तो अपने पिता से ही मिला था, उसको इतना घुमा के बोला है। नेक्स्ट, सही ग्रुप का चुनाव कीजिए। अब यहाँ पे क्या आएगा, इस सब में से कौन सा ग्रुप आएगा? तो देखिए ये एन फोर्टीन, ये फिफ्टीन, और फिर ये क्या होगा, ये ट्वेंटी, फिर एच एट सेवन के एल ट्वेल्व, और ये है P sixteen seventeen and ten. तो ये डबल जो फोर टाइम डॉट है उससे पहले वाले का रिलेशन हमें इसके साथ चाहिए। तो इसमें क्या हो रहा है, फोर्टीन का फिफ्टीन, तो हम ट्वेंटी का ट्वेंटी वन कर देंगे, दैट मीन्स यू। और लास्ट वाला क्या हो रहा है, सिक्सटीन का सेवनटीन, यानी जे का क्या कर देंगे, के। और बीच वाला क्या हो रहा है, एट माइनस वन सेवन, यानी ट्वेल्व माइनस वन एलेवन, यानी के। यू के के, यू के के, option C is correct. Okay, next question number twelve and thirteen के लिए इंस्ट्रक्शन है, दोनों सेम क्वेश्चन है। देखिए क्या कह रहा है, निम्नलिखित प्रश्नों में शब्दों को अर्थपूर्ण, तर्कसंगत तथा उचित क्रम में रखते हुए उत्तर दें। In each of the following questions arrange the words in a meaningful logical order and then select the appropriate sequence from the alternatives given below each of the groups of words. तो इतने सारे ग्रुप्स हैं वर्ड्स के, इसमें से हमें आंसर करना है। तो देखिए सिक्स वर्ड्स हमारे पास है, कैसे हम स्मार्ट टेक्निक को यूज करेंगे कि अब ये असेंडिंग ऑर्डर लिया है कि डिसेंडिंग ऑर्डर लिया है, ये कैसे हम समझ पाएंगे। तो ऑप्शन को देखो कि ऑप्शन में स्टार्टिंग क्या है, फाइव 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 से, फाइव पे है क्या, विज्ञापन यानी एडवर्टीजमेंट, और यहाँ पे सिक्स है आवेदन। तो पहले एडवर्टीजमेंट होगा या पहले एप्लीकेशन होगा? पहले एडवर्टीजमेंट आएगा, फिर आप एप्लीकेशन को फिर फुलफिल करोगे, यानी ये नहीं हो सकता, यानी इस तीनों में से कोई होगा। सेकंड प्लेस पे देखो सिक्स आ गया, यानी फर्स्ट हम एप्लीकेशन एडवर्टीजमेंट देखेंगे, फिर हम एप्लीकेशन देंगे। अब इसके बाद देखो लास्ट में तीनों में वन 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 है, यानी परिवीक्षा तो लास्ट में होगी, सिक्स था ना, तो one two three four five, five and six, ये वन पे आ जाएगा। परिवीक्षा मतलब प्रोबेशन पीरियड के लिए हम जाएंगे। अब बीच में हमें अरेंज करना है कि क्या क्या आएगा, और अरेंजमेंट के लिए तीन बचे हैं। तो बताओ, पहले आपका एडवर्टीजमेंट आया, फिर आपने एप्लीकेशन दिया, उसके बाद क्या होगा, अपॉइंटमेंट यानी नियुक्ति, चयन और साक्षात्कार। तो पहले आपका इंटरव्यू यानी साक्षात्कार होना चाहिए, ठीक है, साक्षात्कार हो जाएगा तब होगा कि आपका चयन हुआ कि नहीं, ठीक है, फिर आपका चयन होगा यानी सिलेक्शन हो जाएगा। तो आपका सिलेक्शन हो गया थ्री, उसके बाद आपको अपॉइंटमेंट लेटर यानी नियुक्त किया जाएगा, फिर आपका फोर आ जाएगा। तो five six two three four one, तो five six two three four one option A है, यही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है। ये जिन्होंने भी लगाया था उनका सही नहीं है। देखो इन्होंने क्या किया, फाइव सिक्स और उसके बाद फोर, यानी पहले एडवर्टीजमेंट फिर एप्लीकेशन, उसके बाद डायरेक्ट इनको अपॉइंटमेंट चाहिए, इनका इंटरव्यू सिलेक्शन बाद में होगा, ठीक है। तो ये गलत है। तो ये मीटिंग के लिए अपॉइंटमेंट की बात नहीं हो रही है, ये अपॉइंटमेंट लेटर की बात हो रही है, ठीक है, नियुक्ति की बात हो रही है, आपको हिंदी में भी देखना चाहिए था। तो इनका ये गलत है, हमारा आंसर क्या होगा, करेक्ट ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, परिवार, समुदाय, सदस्य, इलाका, देश। तो सबसे बड़ा कौन, देश, फिर सदस्य, समुदाय या इलाका। तो इलाका ऐसे ही देख के हम इसको अरेंज करेंगे। तो देखिए हमारे पास इंग्लिश हिंदी दोनों में है, तो पहले ऑप्शन के तहत सोचो, ऑप्शन क्या है सब में थ्री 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 थ्री, ठीक है, उसके बाद वन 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 वन। तो यहाँ से हमें ऑर्डर मिल जाएगा कि सबसे छोटा पहले रखना है कि बड़ा। तो थ्री में क्या है, मेंबर, तो मेंबर अकेला एक इंसान होता है। उसके बाद वन family, कि मेंबर से बड़ा, मेंबर से बड़ी family होती है, या family से बड़ी क्या, कम्युनिटी, लोकेलिटी, कंट्री। तो आप देखिए कि कम्युनिटी क्या होता है, एक समुदाय होता है। कंट्री तो बहुत बड़ा हो गया, तो इसमें सबसे बड़ा कंट्री होगा, कंट्री तो सबसे लास्ट में चला जाएगा, यानी पांच वाला आंसर होना है, तो दो तो एलिमिनेट हो गया, अब इसी दोनों में से आंसर होना है। अब कंट्री का भी काम हो गया। कम्युनिटी और लोकेलिटी, तो कम्युनिटी एक समाज में होता है, कम्युनिटी को क्या कहते हैं हिंदी में, देखिए समुदाय, और इलाका यानी लोकेलिटी एक बड़े भूभाग को कहते हैं। तो इसके बाद कम्युनिटी आ जाएगा, तब लोकेलिटी होगा। थ्री वन टू फोर फाइव, तो three one two four five option B हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, थ्री वन टू फोर फाइव। एक बार फिर से देख लीजिए, थ्री मीन्स सबसे पहले सदस्य, फिर परिवार, फिर समुदाय, फिर इलाका, तब देश। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, यूनिवर्सिटी शब्द के अक्षरों में ए बी को बी सी को लिखा जाए, इस प्रकार चलते जाए तो निम्नलिखित निम्नलिखित अक्षरों में से कौन सा अक्षर दाहिने से तीसरे अक्षर के बाईं ओर का तीसरा, देखो यही से देखते हैं कौन सा अक्षर, दाहिने से तीसरे अक्षर, ये राइट वन टू थ्री, दाहिने से तीसरे अक्षर के बाईं ओर का तीसरा अक्षर वन टू थ्री, ये इसके बारे में ई के बारे में बात की गई है। और ए को बी, बी को सी, वैसे ही सी को डी, डी को ई, ई को एफ कहा जाएगा। यानी हमारा आंसर होना चाहिए था एफ, है ही नहीं, हम क्या कह देंगे, इनमें से कोई नहीं, नॉन ऑफ दीस, हमारा ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट फिफ्टीन, एडजेक्टिव सब इंग्लिश में भी क्वेश्चन है, दोनों में पढ़ लेते हैं भाई। Each vowel of the word adjective is substituted with the next letter. Okay, तो पहले एडजेक्टिव को हम लिखते हैं A D J E C T I V E. प्रत्येक स्वर को each vowel of the word adjective, तो वॉवेल कौन कौन सा है, ए ई आई एंड ई।
substituted with next letter, यानी ए के बाद क्या आता है बी, ई के बाद एफ, आई के बाद जे और फिर से ई के बाद F. In the English alphabetical series and each consonant is substituted with the letter preceding it. अब कॉन्सोनेंट को किससे रिप्लेस करना है, उसके जस्ट पहले वाले लेटर से। तो पहले वाला लेटर क्या है, तो डी से पहले क्या आता है ये देखेंगे हम। तो डी से पहले आता है सी, जे से पहले आई जे और सी से पहले बी, ये एस टी यू बी, ठीक है। तो ये पूरी तरह से हमारा अरेंज हो गया। How many vowels are present in the new arrangement, देखो one vowel, two vowel, only two, यानी ऑप्शन सी हमारा आंसर हो जाएगा कि सिर्फ और सिर्फ दो ही वॉवेल है, बाकी कोई वॉवेल नहीं। क्लियर। नीचे दी गई श्रृंखला में एक पद लुप्त है, लुप्त पद का पता लगा है। अब ये सीरीज है, इसमें कौन सा नहीं है ये हमें देखना है। तो देखो ये three, five, seven, nine, eleven and definitely thirteen, तो थर्टीन तो सब में है, इसमें नहीं है। तो ऐसे ऐसे हम एलिमिनेट करते चलेंगे। अब फर्स्ट ये thirteen, fifteen, eighteen, twenty, twenty three, तो thirteen plus two, fifteen plus three, eighteen plus two, twenty plus three, then twenty three plus two is twenty five, twenty five means Y. अब वाई यहाँ है, यहाँ है, ये तो गया क्योंकि जेड नहीं होगा। अब लास्ट वाला चेक कर लेना है, बी, तो देखो R S T U V, तो पक्का आर किसके बाद आएगा, तो आर क्यू आर एस होता है, तो ये Y thirteen Q, Y thirteen Q, Q आ जाएगा, यानी हमारा ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा वाई थर्टीन क्यू। तो इस तरीके से हम इसका आंसर निकालेंगे। इसके लिए हमें अल्फाबेटिकल ऑर्डर याद होना चाहिए कि किस प्लेस पे क्या है। नेक्स्ट, प्रथम दो के बीच जो संबंध है वही संबंध बाद वाले के बीच स्थापित करते हुए प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान की पूर्ति कीजिए। ठीक है, इसका रिलेशन सेम होना चाहिए, तो ये दिया हुआ है और हमें पीछे आना है, यानी इसके अकॉर्डिंग इसका रिलेशन चेक करना है। तो इसमें क्या हुआ है देखो, ये फर्स्ट लेटर टी ए कैसे आया होगा, टी ए यहाँ पर है ए टी, तो ए टी को टी ए लिखा गया है, तो यहाँ ए टी को टी ए, तो एफ को एफ है, एफ है, तो एफ ए देखो बस यहीं पे, बाकी कहीं एफ ए है नहीं, तो ये तीनों गया, हमारा आंसर इतना सही हो जाएगा। बाकी आपको पूरा भी सर्च करना है तो कर सकते हो। अब ये क्या हुआ, एल ई ऐसे ही आ जाएगा, तो सी ई एफ एस ई, ये हमारा आंसर हो गया। ओके, नाइनटीन नंबर, नाइनटीन ट्वेंटी के लिए इंस्ट्रक्शंस देखिए।
Following questions are based on information given below. In the expression B plus D into M plus N, how M related to B? तो हमें इसको family tree में कन्वर्ट करना होगा। B plus है ये, ये ध्यान रखना, B plus plus है, हाँ ये B plus D है, ये मल्टीप्लाई है, ये डिवाइड है। ये आपको साइन विजिबल हो रहा है ना, तो प्लस में और डिवाइड में कंफ्यूजन हो जाता है डिवाइड में। और यहाँ पर ये डिवाइड है, P divided by Q पता चल रहा है, ये है P divided by Q और ये है P plus Q, बाकी तो सब क्लियर होगा। तो देखिए इसका solution, B plus D means plus means mother, minus means sister, multiply means father और डिवाइड मीन्स ब्रदर, ठीक है। तो plus means mother, B is mother of D, B is mother of D, B is mother of D, okay. Multiplies D multiply M, यानी D is father of, D is father of M, D is father of M and divide brother, M is brother of N, M is brother of N, okay. Question ने क्या पूछा, how M related to B, how M related to B, M is grandson of B, यानी ग्रैंडसन, हिंदी में क्या हो जाएगा, पोता। क्लियर है? नेक्स्ट चलिए क्वेश्चन नंबर, अ, ट्वेंटी, नाइनटीन हो गया, ट्वेंटी देखिए, ये फिर से वही इंफॉर्मेशन है, लेकिन यहाँ पे देखिए ये चार ऑप्शन दिया, which of the following represent R niece of M, R M की भतीजी होगी। कौन भतीजी होगी, आर इज निस, यानी आर भतीजी होगी एम की। तो भतीजी का मतलब कि ये आर एम के भाई या बहन जो भी होगा उसकी बेटी होगी, तभी इसकी निस हो पाएगी। क्लियर है? तो ऐसा डायग्राम जिसमें भी बन जाए। तो multiply means father, minus means sister, plus means mother and divide means brother. ये क्या है, प्लस है और ये डिवाइड है। ओके, अब हम सबका डायग्राम बनाएंगे, जहां हमें ये डायग्राम मिल जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा। M divided by K, M is brother of, M is brother of K, M is brother of K, okay, and K into T, K is father of T, K is father of T, and T minus R, T is sister of R, T is sister of R. तो हमारा चाहिए था एम आर का, ठीक है, T is sister of R, और आर का यहाँ पे जेंडर क्लियर नहीं हुआ, नहीं तो यहीं पे आंसर हो जाता कि एम के भाई का बेटा या बेटी है, ठीक है, तो अगर वो बेटी क्लियर हो जाता तो निस क्लियर हो जाती, लेकिन ये क्लियर ही नहीं हुआ कि आर बेटा है कि बेटी है, इसलिए पहला ऑप्शन हमारा नहीं होगा। तो इतना मेहनत बेकार, बेकार नहीं, हम धीरे धीरे आंसर के पास पहुंच रहे हैं। पहला नहीं हुआ तो दूसरा होगा, दूसरा भी नहीं हुआ तो तीसरा होगा, तीसरा नहीं हुआ तो चेक नहीं करेंगे, चौथा को आंसर कर देंगे। तो सेकंड को एज करते हैं, M minus J, M minus J, that means M is sister of, sorry J, M is sister of J, M is sister of J, okay, J plus R, J plus R, J is mother of R, J is mother of R, and R minus N, R minus N, R is sister of N, R is sister of N. इस बार तो आर का जेंडर है, है ना, देखो R is niece of M, ये वाला आ गया, तो हमारा ऑप्शन इस बार बी करेक्ट हो जाएगा, यही पर आंसर है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, statement all A C are D C, Venn diagram से क्वेश्चन है, all A C are D C, some D C are E C, some D C are E C, all E C are Y Y, all E C are Y Y. Okay, ये स्टेटमेंट था, हमने वेन डायग्राम क्रिएट कर लिया। Conclusion, some A C are E C, first conclusion कर रहा है some A C, some A C are E C, no. दूसरा, some Y Y are D C, some Y Y are D C, yes, some Y Y are D C, दिख रहा है ना, ये जो वाई वाई का पार्ट है जो ई सी में है वो डी सी में भी है। No A C is E C, no A C is E C, ये डायग्राम सही नहीं है कि ये क्लियर नहीं हो सकता, यहाँ पे पॉसिबिलिटी है होने की, तो नो का केस गलत हो जाता है। All DC are AC, all DC are AC, no no no, ये गलत है। ऑल एसी आर डीसी है, तो ये गलत हो जाएगा। तो हमारा आंसर क्या हुआ? Only two follows, option B, ये केवल दो निष्कर्ष सही है। ओके, 22, यदि इरेजर को स्केल कहा जाए, ऐसा ऐसा क्वेश्चन, तो देखो क्वेश्चन क्या है, एक व्यक्ति किससे मिटाएगा? आप ही बताओ किससे मिटाते हो? इरेजर से, तो इरेजर को क्या बोला गया? इरेजर को स्केल बोला गया। बस देखते के साथ पहला आंसर है स्केल, जिसने भी किया है वो सही किया है। ट्वेंटी थर्टी टू, दिए गए कथन को ध्यानपूर्वक पढ़िए। सात दिनों में मिनटों की संख्या, सात दिन में कितने मिनट होते हैं? हम्म, एक दिन में चौबीस घंटे, तो चौबीस गुना सात दिन, और इसमें साठ मिनट एक घंटा में, इतना साठ सप्ताह में घंटों की संख्या, तो sixty weeks into seven days, okay, और एक दिन में चौबीस घंटा, तो इतना घंटा होगा सात सप्ताह में, और सात दिन में मिनटों की संख्या, सात दिन में, एक दिन में चौबीस घंटा, ये चौबीस घंटा है, ये सेवन डेज है, ये मिनटों की संख्या, तो साठ मिनट एक घंटा में, और ये सेवन वीक है घंटों की संख्या, दोनों बराबर है। इतना ही हम कर सकते हैं। नेक्स्ट, सही विकल्प चुनिए। एक की मात्रा दो की मात्रा से अधिक है, हम क्या कहेंगे? एक की मात्रा, सॉरी, एक की मात्रा दो की मात्रा से, देखो मल्टीप्लाई करेंगे तो वैल्यू बराबर आएगा, इसमें मिनटों की संख्या, इसमें घंटों की संख्या दोनों बराबर है, भले मिनट का वैल्यू अलग होता है, घंटा का वैल्यू अलग होता है। कि अधिक तो नहीं है, हम नहीं कह सकते हैं कि एक की मात्रा दो से अधिक है, दो की मात्रा एक की मात्रा से अधिक है, नहीं, कोई अधिक नहीं है, दोनों बराबर है, दोनों की मात्राएं बराबर है, दोनों की मात्राएं बराबर है, यूनिट्स बराबर है। हमें ये नहीं देखना है कि मिनट और घंटा, ठीक है। तो इस तरीके से हमें सी ऑप्शन के साथ जाना होगा। थर्टी थ्री, अब देखो ऐसे कितने एम है जिनके पूर्ववर्ती एम है और अनुवर्ती एन है। पूर्ववर्ती यानी how many M's are preceded by M, पूर्ववर्ती मतलब पहले एम होगा। ऐसे कितने एम है जिसके पहले एम हो और बाद में एन हो, अनुवर्ती एन, यानी एम एम एन हमें ढूंढना है। इसमें सब एक ही जैसा दिख रहा है तो थोड़ा सा पस्से पैसेंस रख के ढूंढेंगे। एम एम एन, डबल एम पहले देखो, डबल एम और एन एक ये मिला, फिर M M M M double M N N M M M ही है ये। आंखों का धोखा है यहाँ पे, थोड़ा सा होशियार। आ, ये देखो लास्ट में एक एम एम एन दिख रहा है, एन एन, फिर ये एक एम एम एन है और ये एक एम एम एन, ठीक है। तो तीन बार दिख रहा है हमें एम एम एन, उसके बाद और कहीं नहीं है, तो हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा थ्री, ठीक है। Next question number thirty four, thirty four में रीजनिंग नहीं था इसलिए ऐसे चेंज हो रहा है। फोर्टी टू मतलब जिस नंबर पे है वही रीजनिंग आपको मिला है। यदि ए गुना बी का अर्थ है ए बी के दक्षिण में है, ए बी के, अच्छा, तो हमें इस पजल को सॉल्व करना है, ठीक है। इस पजल को, ये डिवाइडेड है, ये प्लस है, ये माइनस है, ओके। कि P डिवाइडेड बाई Q, अब डिवाइडेड का क्या मतलब है, तो ये है divide, A divided by B means A is east of B, A divided by B means A B के पूरब में है। A is east of B, ये अगर ईस्ट है ए तो ये बी है, बी से ईस्ट में ए है, ओके, ये हो गया। अब Q प्लस R, प्लस का मतलब A plus B means A is in the north of B, यानी Q is in the north of R, Q is in the north of R। हम जैसा जैसा डायरेक्शन मिल रहा है वैसा वैसा काम कर रहे हैं, ओके, क्योंकि उसमें आर और ये नहीं था। ओहो, क्या था ये, A is A divided by B means A is east of B, यानी P is east of Q, ऐसा होगा ना, P is east of Q, P is east of Q and Q is north of R। अब क्लियर है। अब R minus S, minus where is minus, A minus B means A is in the west of B, that means R is in the west of S, R is in the west of S, S का वेस्ट उधर है। डायग्राम सेट, S Q के सापेक्ष किस दिशा में है, S Q के सापेक्ष पूछा गया है, तो यहां पर हम कट करेंगे, तो ये क्या है, east west north and south, तो ये साउथ ईस्ट में है, साउथ ईस्ट मीन्स दक्षिण पूर्व, option A south east. Okay, next question, question number फोर्टी थ्री, फिर से वही क्वेश्चन। अब हमें मैथमेटिकल पजल को सॉल्व करना होगा। 16 डिवाइडेड बाई 12 और plus means divide, divide means multiply, यानी 16 मल्टीप्लाई बाई 12 और प्लस, प्लस मीन्स डिवाइड, यानी divided by 4 minus means plus, plus 6 and multiply means minus 8। इसको सॉल्व कर लेना है बोर्ड मास के रूल के अकॉर्डिंग। तो ये क्या हो जाएगा, 16 इंटू फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, थ्री प्लस सिक्स माइनस एट, यानी forty eight plus six minus eight, ये हो जाएगा फोर्टी फोर्टी सिक्स। हमारा आंसर हो जाएगा option B. Clear. Next question number 45। एक परीक्षा में सुधीर का स्थान ऊपर से चौदहवां तथा पंकज का स्थान नीचे से आठवां है, यानी ऊपर से चौदहवां, फोर्टीन्थ रैंक पर कौन है? सुधीर, और पंकज नीचे से अठारहवें पे है, एटीन्थ पर है नीचे से पंकज। यदि सुधीर का स्थान नीचे से छब्बीसवां है, नीचे से यही सुधीर किस प्लेस पे है? ट्वेंटी सिक्स प्लेस पर है। ओके, तो ऊपर से पंकज का स्थान कौन सा है? तो देखो डायग्राम हमारा हो चुका है कि इस लाइन में कितने हो गए, 26 प्लस 14 करेंगे तो ये मिलता है 40 माइनस वन, फोर्टी माइनस वन यानी 39। ये 39 लोग पूरे लाइन में है। अब ऊपर से क्या बोला है? पंकज का स्थान, तो पंकज को ऊपर से चाहिए, पंकज का प्लेस। तो 39 टोटल है, तो इसके ऊपर कितने होंगे? 39, और इसके नीचे 18 है तो 18 माइनस कर लेंगे, ये 1 इंटू ट्वेंटी वन, इसके ऊपर है ना ये 21 लोग हैं, तो ये पक्का 21 के बाद 22 होगा, ट्वेंटी फर्स्ट और ये ट्वेंटी सेकेंड। कि पंकज ऊपर से 22वें स्थान पर होगा, ऑप्शन बी हमारा क्लियर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46। एक घड़ी 24 घंटे में 15 मिनट आगे हो जाती है, ठीक है, इसे दोपहर 12 बजे सही किया गया है, यानी 12 पीएम दोपहर 12 बजे सही किया गया है। तो 4 एम पर घड़ी में कितना होगा? तो 12 बजे से 4 घंटा अगर प्लस करते हैं तो ये 4 पीएम हो जाता है, और 4 पीएम में अगर हम 12 आवर ऐड करेंगे तो ये कितना हो जाता है, फिर से 4 एम। बोलो हाँ।
होता ना? तो चार घंटा और बारह घंटा, सोलह घंटा बाद की बात पूछी गई है। इस सोलह घंटा में घड़ी कितना फास्ट होगी? तो सिंपली कि चौबीस घंटे में पंद्रह मिनट, फिफ्टीन मिनट ट्वेंटी फोर आवर्स में, तो सोलह घंटे में कितना? तो sixteen hours, fifteen divided by twenty four into sixteen, eight to ज़ा एट थ्री ज़ा एंड थ्री फाइव ज़ा फाइव टू ज़ा टेन, ये टेन मिनट फास्ट होगी। ठीक है, तो चार बजना चाहिए तो चार दस बजेगा। ठीक है, कि घड़ी में बजना चाहिए था चार, लेकिन बजेगा कितना? Four ten A M. Okay, next question number forty seven, A B का मित्र है। ठीक है, A is friend of B, A B का फ्रेंड है। ठीक है, बी सी का फ्रेंड है, बी इज बी सी का फ्रेंड है, तो सी बी का भी होगा। ये है स्टेटमेंट। कंक्लूजन क्या कह रहा है? A is friend of C, क्या ए सी का फ्रेंड होगा? तो ये जरूरी नहीं है, हो भी सकता है। यानी ये सत्य है तो नहीं, सत्य तो नहीं है, असत्य है नहीं, असत्य भी नहीं है, ये ना सत्य ना असत्य है। तो क्या ये निश्चित है? सॉरी अनिश्चित है। हाँ, हम बता नहीं सकते कि फ्रेंड है कि नहीं, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। अप्रासंगिक है? बिल्कुल नहीं। अप्रासंगिक मीन्स इरिलेवेंट तो नहीं है, अनसर्टेन है, हो भी सकता है नहीं हो सकता है, फॉल्स ट्रू तो नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 48, कौन सा अक्षर आएगा क्वेश्चन मार्क की जगह पर? तो देखिए यहाँ पे I D Y T O कुछ नहीं मिला, तो एक चीज आप समझिए, आई क्या होता है नाइन, डी होता है फोर, वाई होता है ट्वेंटी फाइव, टी होता है ट्वेंटी, ओ होता है फिफ्टीन। इस दोनों का तो नहीं, लेकिन यहाँ से पता चल रहा है कि माइनस फाइव फिर से माइनस फाइव, तो फिर से माइनस फाइव करने पे टेन आता है और टेन का मतलब जे होता है। ऑप्शन में एक बार देखो जे है क्या, जे है तो काम है, जे है तो काम हो गया, बाकी इस दोनों का रिलेशन ना मिले तो ना मिले। ओके, तो आधा रिलेशन होता है और इसके थ्रू आपको जाना चाहिए। दो बार ऐसा क्वेश्चन रीजनिंग में पूछ दिया है CGPSC. नेक्स्ट, नीचे दी गई अक्षर श्रृंखला में क्वेश्चन मार्क के स्थान पर कौन सा आएगा? अब यहाँ पर क्या आएगा, तो इसको भी हम लिखें तो ज़्यादा अच्छा है, twenty three T twenty R eighteen O fifteen M thirteen J ten. क्या हुआ है भाई, ये minus three minus two minus three minus two minus three then minus two यानी एट यानी H. Option C is again correct. Next question, नीचे दी गई अक्षर श्रृंखला में प्रश्नवाचक के स्थान पर कौन सा अक्षर आएगा, यहाँ पर क्या मिलेगा? ठीक है, तो G D F C G seven four six three five, क्या हो रहा है भाई? तो seven minus one is six, six minus one is five, ये तो ओवरलैप डबल थ्री चल रहा है, three minus four minus one is three, three minus one is two, यानी बी, हमारा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। Clear? Next question number 45 to 43 के लिए instructions. Statement, some players are brave, some players are brave, तो ये सम प्लेयर्स, ये प्लेयर्स हैं और ये ब्रेव है, are brave, all boys are brave, brave में कौन थे? बॉयज, जितने भी बॉयज हैं वो ब्रेव है। Conclusion, some players are brave, some players are boys, some player are boys is a possibility, confirmation नहीं है। Some boys are players, some boys are players, some boys are player, एक ही तो बात बोला है, सम प्लेयर आर बॉयज और सम बॉयज आर प्लेयर्स, तो दोनों गलत हो गया। Neither one nor two follows, नहीं हो सकता भाई, कोई भी नहीं। ऑप्शन सी हमारा हो जाएगा कि न तो एक और न ही दो पर्याप्त है इसका आंसर देने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी लड़कियाँ इंजीनियर हैं, जितनी भी लड़कियाँ हैं ना, ये सभी की सभी इंजीनियर हैं। सभी यात्री लड़कियाँ हैं, जितने भी यात्री ट्रेवलर हैं वो लड़कियाँ हैं। सभी यात्री इंजीनियर हैं, सभी यात्री हाँ है, सभी लड़कियाँ यात्री हैं, ऑल गर्ल्स आर ट्रेवलर नहीं, तो केवल एक प्राप्त होता है। ओके, 51, सॉरी 52, 53, रेनू किसी समस्या को तुरंत समझ सकती है, रेनू किसी समस्या को तुरंत समझ सकती है, ठीक है भाई, समझदार लड़की है, Renu can understand the problem quickly. Mathematics student have good reasoning ability, ये गणित के विद्यार्थी को अच्छी तर्क योग्यता रखते हैं, ठीक है, रेनू तार्किक योग्यता अच्छी है भाई, गणित के विद्यार्थी है कि नहीं हमें नहीं पता, लेकिन किसी प्रश्न को तुरंत समझ लेते हैं, यानी तार्किक योग्यता अच्छी है, है कि नहीं? और रेनू गणित की विद्यार्थी है, ये कहाँ बोला है? ये तो कहीं नहीं बोला रेनू के बारे में खासकर। तो हमारा आंसर हो जाएगा ओनली वन फॉलोज, कि सिर्फ पहला ऑप्शन ही बताता है, बाकी दूसरा गलत हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट, क्या दो अंकों की संख्या विषम है?
अंकों का योग सम है। पहला एक दो अंकों की संख्या, दो अंकों की संख्या क्या हो सकता है, ग्यारह, बारह, तेरह, ऐसे करते करते अंठानवे, निन्यानवे, ठीक है, एक से निन्यानवे तक दो अंकों की संख्या। ये विषम है क्या, ऐसा पूछा गया है। तो अंकों का योग सम होता है तो दो अंकों की संख्या का योग सम होगा नहीं ना। वन वन प्लस टू सम हो गया, टू प्लस वन थ्री विषम हो गया, थ्री प्लस वन सम हो गया, और चौदह हो सकता है तो फिर विषम, तो सम विषम मिलाकर रहता है, तो नहीं भाई, दो अंकों का योग सम नहीं होता है। दूसरा, संख्याओं को दो से गुना करने पर सम संख्या प्राप्त होती है। ग्यारह, बारह, तेरह, पंद्रह, एक, चौबीस, कुछ भी ले लो, तो गुना करेंगे तो देखो ऑड को भी गुना करेंगे तो सम प्राप्त होगा ग्यारह दूना बाईस, और इसको भी करेंगे तो बाईस दूना बारह दूना चौबीस। हर हाल में सम प्राप्त होता है, लेकिन वो संख्या विषम है ये कैसे पता चलेगा, क्योंकि सम को भी गुना करोगे तो सब सम प्राप्त होगा और विषम को भी गुना करोगे तो सम ही प्राप्त होगा। तो भाई इसका आंसर दूसरे से भी नहीं दिया जा सकता, ठीक है। तो क्या कहेंगे, both S one and S two combined are not sufficient to answer the question. ये दोनों मिलाकर भी आंसर देने के लिए योग्य नहीं है, तो हमारा आंसर डी हो जाएगा। ओके, ठीक है। Next sixty one, P Q R S व टी पांच मित्र हैं। ओहो, चलो ये किसी का सॉल्व किया हुआ है, हम अपना सॉल्व करते हैं। There are five friend P Q R S and T. T is shorter than S. T is shorter than S but taller than P. T is taller than P. R is taller than S. R is taller than S and Q is little shorter than S. Q is little shorter than S, यानी S से थोड़ा सा छोटा Q है, and little taller than T, और T से बड़ा है, यानी R से बड़ा और T और S के बीच में आ जाएगा Q, और ये ऐसे सेट हो जाएगा। The shortest and tallest are respectively, shortest R tallest P, तो R P and R या R and P, ठीक है। हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, P R, R P कहीं है नहीं इसलिए सही है। Next 62, find the next two terms of the following series. अब इस सीरीज का अगला दो टर्म, तो देखो ए ई आई, बच्चे ओ ढूंढने लगते हैं कि ए ई आई ओ कहाँ जाएगा, ओ नहीं मिलेगा। A plus four five, four plus, five plus four nine, I nine होता है ना, तो नाइन प्लस फोर थर्टीन यानी एम, इस पे तो एम आ जाएगा, ठीक है। ऑप्शन में देखो ना एम एक ही जगह है, बाकी कहीं है ही नहीं, तो आंसर है। आगे चेक करने की भी जरूरत नहीं, वैसे चेक करना चाहते हो तो कर लो कि D four plus four eight, eight plus four twelve, twelve plus four sixteen P, तो M P N Q T R ऐसे ही आ जाएगा।
चार मित्र F1, F2, F3, F4 carrom board खेल रहे हैं, are playing on carrom board. F4 faces towards north, F4 north को फेस कर रहा है, यानी ऊपर की तरह ये F4 है, friend 4 faces towards north. F1 faces towards west, west की तरफ कौन फेस कर रहा है? F1, तो कोई साउथ भी कर रहा होगा, कोई ईस्ट भी कर रहा होगा। F1 faces towards north, F1 and F2 are partners, F1 और F2 पार्टनर्स है, आमने सामने होंगे, तो सीधी सी F1 2 हो गया तो ये पक्का F3 है। तो who is facing towards south, south की तरफ कौन फेस कर रहा है? F3। हमारा आंसर क्या हो जाएगा? Option 2 F3। Okay, next 64, नीचे दिए गए चित्र में क्वेश्चन मार्क पर क्या आएगा? तो उधर किया होगा, इधर देखो क्वेश्चन मार्क पर क्या आना चाहिए यहाँ पर, तो सबका नंबरिंग जल्दी से पुट करो, नंबर तुरंत दिखता है। ये 9 16 4, ये के 11 क्यू 17 जी 7 और ये 13 18। अब देखो ना, 9 2 1 11 2 13 16 एंड 17 और 1 18, 4 एंड 3 7 एंड 3 10, यहाँ पे 10 आएगा, 10 मीन्स जे, तो जे नहीं है तो ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं, none of this. Okay, 65 हो गया। Thank you so much. हमारा 2019 का सभी रीजनिंग के क्वेश्चन सॉल्व हो गए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, bye bye.